लव शुडेन, ओपर बिर भूक पेस नंबर शिश्टीफोर, पाम्ज will the place older with greater than and less than, बच्चों question number one में आपको greater than and less than का sign लगाना हो है, यहां पर देखिए यह पहला sign है, यह sign जो है greater than का है, और यह sign जो है less than का है, यहां पर देखिए 18 और 15 में आपको को यहां पे किससे देखिया चुल फोर्टीन को साइन की सहते है इसके बाद है छोटा चिमि तो यहाँ पर सिस्टी चोटा किस से थनीच इहां पे सिस्टी चोटा है पर चेंग aconteysis सेंगनेटेज क्वागा तो सिवंट्टी च्वंटी क्या लेंटơi सबस्क्राइब दोगा हुआ है चोटा है यहां पर लेज देनगा साइन लगा हुआ अब इधर आज आ जाएए शिष्टिन है अब 12 बड़ा किस से 12 से तो ग्रेटर देनका साइन लगा हुआ है उसके बाद आता है आपका 19 है और 13 है 19 क्या है बड़ा है किस से 13 से यहां पर भी greater दिन का sign लगा हुआ है आप आप काता है write the ascending order ascending means होता है is smallest to greatest ascending order means क्या होता है smallest to greatest order मतलब छोटे से बढ़ते करम में लिखना पहले छोटा लिखेंगे फिर उसके बाद उससे बड़ा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा उसने अला नाश्ट में सबसे बड़ा लिखेंगे यहां पर देखिए question no one है 18 15 11 20 19 इसको हम ascending order में लिखेंगे सबसे पहले हम लिखेंगे 11 15 उसके बाद 18 19 20 तो यहां पर देखिए सबसे चोटा नंबर है और यहां पर देखिए सबसे बड़ा नंबर है उसी प्रकार हम दूसरा कोस्टिन करेंगे 14 20 17 12 और 18 को हमें ascending order में लिखना है तो यहां पर देखिए हम लिखें है 12 14 17 18 और यहां पर 20 हो यह हो गया का ascending order अब इसके बाद आता है descending order descending order means होता है greatest to smallest मतलब पहले बड़ा नमबर फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा फिर उससे छोटा लाश्ट में सबसे छोटा यहां पर question solve करेंगे पहला question देखिए 18 15 11 20 और 90 इसको हम descending order में लिखेंगे greatest to smallest तेहां पर 20 है सबसे greatest नमबर उसके बाद 19 है फिर 18 है फिर उसके बाद 15 है फिर सबसे लाश्ट में 11 है फिर दूसरे question पर आएंगे 17 है 13 11 10 और 15 इसको हम descending order में लिखेंगे तो सबसे बड़ा नमबर हो गया आपका 17 उसके बाद हो गया 15 फिर 13 है फिर 11 है फिर 10 है इसी प्रकाय बच्चों आप लोग लाश्ट वाला भी question कर लेंगे और आप लोग एक बार फिर repeat कर लीजिए ascending order मेंस होता है smallest to greatest और descending order मेंस होता है greatest to smallest तो बच्चों आप लोग अपनी बुक को फिल कीजिएगा पेज नमस इस्टी फो ठैंक यू